नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में एक साथ आए ग्यारह नए कोरोना मरीज, तो कुल जो है आज टोटल चौदह मरीज आए हैं, जिसमें से कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में ही ग्यारह नए मरीज आए हैं। तो इनकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो कुल आंकड़ा जो है हिमाचल प्रदेश में 902 पहुंच गया है और ठीक कितने हुए हैं, एक्टिव केस कितने हो गए हैं, ये भी आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जो अपडेटेड न्यूज़ आई है कि कांगड़ा में एक साथ 11 मामलों समेत हिमाचल में 14 कोरोना पॉजिटिव। तो ये आज जो है 28 जून 2020 को कांगड़ा में एक साथ 11 और कुल हिमाचल प्रदेश में 14 केस जो हैं आज आए हैं। तो देवभूमि हिमाचल में कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। रविवार को प्रदेश भर में बीएसएफ सेना के तीन जवानों, बैंक कर्मचारी और सात साल के बच्चे समेत चौदह नए मरीज मिले हैं। कांगड़ा में ग्यारह, सोलन, सिरमौर और मंडी जिले में एक एक मामला आया है। कांगड़ा और चंबा में तीन लोग कोरोना से जंग जीतकर घर भी लौटे हैं। प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा 902 पहुंच गया है, जबकि अब तीन सौ सतासठ सक्रिय मामले हैं, तीन सौ सतासठ एक्टिव केस हैं और 515 लोग जो हैं वो स्वस्थ हो चुके हैं। उसके बाद बताया है कि कांगड़ा जिले में माता पिता के साथ दिल्ली से लौटा फतेहपुर का सात साल का मासूम पंजाब में कोरोना पॉजिटिव के संपर्क में आने से फतेहपुर का छत्तीस वर्षीय बैंक कर्मचारी संक्रमित हुए हैं। 18 जून को जम्मू से लौटे छन्नी इंदौरा के बीएसएफ जवान चौवन और अरुणाचल प्रदेश से लौटे रक्कड़ के सेना जवान उनतालीस वर्षीय भी पॉजिटिव पाए गए हैं। लोटवा गांव का तेईस वर्षीय युवक भी संक्रमण की चपेट में आ गया है। सोलन के धर्मपुर में यूक्रेन से लौटी महिला, जबकि सिरमौर के धौलाकुआं में दिल्ली आर्मी कैंट से लौटे सेना जवान 48 वर्षीय भी संक्रमित हैं। मंडी के जोगिंदर नगर के मचकेहड़ में अड़तालीस सॉरी दिल्ली से लौटे व्यक्ति की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उल्लेखनीय है कि शनिवार देर शाम तक माता पिता दो महीने की बच्ची समेत प्रदेश में कोरोना के 21 मरीज मिले थे। इनमें हमीरपुर 10, कांगड़ा सात, सोलन के बद्दी में तीन और मंडी जिला से एक मामला सामने आया था। तो शनिवार को सताईस जून को 21 मामले आए थे। आज जो है 14 मामले जो हैं अभी तक आ चुके हैं हिमाचल प्रदेश में, जिसमें से कांगड़ा के ही 11 मामले हैं। तो दोस्तों, ये थी अभी की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये नोटिफिकेशन पहुंच सके। और अभी तक आपने Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।